Hello friends, कैसे हो आप सब। उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। Welcome back to S A S creative group. आज दोस्तों AutoCAD के अंदर मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ line command के बारे में। तो line command को हम बिल्कुल डिटेल में सीखेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए सीखते हैं आज कि लाइन को हम कैसे ड्रा कर सकते हैं AutoCAD के अंदर। तो line command को अप्लाई करने के लिए हमें सबसे पहले line command सेलेक्ट करनी पड़ेगी, जिसको हम डायरेक्ट यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या उसके अलावा तीन चार तरीके और हैं जो मैं अभी आगे चल के आपको बताऊंगा कि किन किन तरीकों से आप line command को अप्लाई कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर line command को डायरेक्ट सेलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पर line command लेते ही सबसे पहले हमसे पूछेगा स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट, जो कि आप यहाँ पर कमांड लाइन के अंदर भी देख रहे होगे। इसके अंदर भी ये हमें इंस्ट्रक्शन शो कर रहा है स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट। तो ये हमसे पूछ रहा है कि ड्राइंग शीट के ऊपर जहाँ से हमें लाइन ड्रा करनी स्टार्ट करनी है उस पॉइंट को सिलेक्ट करो। तो यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट मैं जैसे यहाँ पर दे देता हूँ। तो यहाँ पर हम लेफ्ट क्लिक करेंगे और उसके बाद कर्सर को मूव करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये लाइन ड्रा होनी स्टार्ट हो गई है। तो अभी ये नेक्स्ट हमसे पूछ रहा है स्पेसिफाई नेक्स्ट पॉइंट। तो यहाँ पर हमें नेक्स्ट पॉइंट डिफाइन करना है इसका कि हमें ये लाइन कितनी लेंथ की कहाँ तक चाहिए। तो जहाँ पर भी आपका ये कर्सर रहेगा वहीं पर ये लाइन हमारी ड्रा हो जाएगी। तो जैसे मैं यहाँ पर ये कर्सर यहाँ पर रखता हूँ और उसके बाद यहाँ पर लेफ्ट क्लिक कर देता हूँ, तो अभी आप यहाँ पर देख रहे होगे ये हमारी एक कंप्लीट लाइन क्रिएट हो चुकी है। मगर यहाँ पर ये line command हमारी कंटिन्यू अप्लाई हो रखी है अभी भी। अगर हमें इस कमांड से अगर एग्जिट करना है तो वो हम कैसे कर सकते हैं। इस कमांड से एग्जिट करने के लिए आप या तो एस्केप की दबाइए, या तो स्पेस बार दबाइए, या एंटर कीजिए, या आप डायरेक्ट यहाँ पर राइट क्लिक कीजिए और एंटर कर लीजिए। तो इन सब चीज़ों से आप किसी भी कमांड से एग्जिट कर सकते हो। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये हमारी लाइन कंप्लीट ड्रा हो चुकी है। अभी यहाँ पर जब हम इस लाइन को सिलेक्ट करेंगे तो आप यहाँ पर तीन वर्टेक्स देख रहे होगे। पहला वर्टेक्स यहाँ पर है, सेकंड वर्टेक्स यहाँ पर है, थर्ड वर्टेक्स यहाँ पर है। इन दोनों पॉइंटों को तो हम बोलते हैं एंड पॉइंट, जो फर्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट है। जो हमारे यहाँ पर मिडल में पॉइंट है इसको हम बोलते हैं मिड पॉइंट। तो यहाँ पर ये वर्टेक्स काफ़ी चीज़ों में यूज़ होते हैं। अगर आपको इस लाइन को मूव करना है ड्राइंग शीट के ऊपर कहीं और, तो आप डायरेक्ट यहाँ पर मिडल वर्टेक्स के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप इस लाइन को मूव कर सकते हो जहाँ पर भी आप ड्राइंग शीट के अंदर इसको चाहो। और उसके अलावा जैसे इस वर्टेक्स के ऊपर अगर क्लिक करते हो तो आप इसकी डायरेक्शन चेंज कर सकते हो लाइन की, या इसकी लेंथ भी इंक्रीज कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर ये क्लिक करता हूँ, अगर आप यहाँ पर इस पॉइंट को सिलेक्ट करते हो तो आप इस डायरेक्शन से इस लाइन की लेंथ को और डायरेक्शन को चेंज कर सकते हो। ओके, तो इस तरह से ये तीनों वर्टेक्स हम इस लाइन के अंदर यूज़ कर सकते हैं। अभी यहाँ पर मैं करता हूँ एस्केप की, ताकि ये हमारी लाइन जो सिलेक्ट हो रखी थी ये डिसलेक्ट हो जाए। तो अभी मैं यहाँ पर line command दोबारा लेता हूँ। तो line command लेने के लिए शॉर्टकट की होती है एल। यहाँ पर एल एंटर कीजिए तो ये हमारी line command अप्लाई हो जाएगी। उसके बाद हमें यहाँ पर स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट करना है। जैसे मैं यहाँ पर स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट करता हूँ तो उसके बाद अगर आपको यहाँ पर ये लाइन जो है एक स्पेसिफिक डिस्टेंस के ऊपर क्रिएट करनी है, जैसे अगर आपको इस लाइन की लेंथ चाहिए ट्वेंटी, तो आप डायरेक्ट यहाँ पर ट्वेंटी टाइप कीजिए और उसके बाद एंटर कर लीजिए। तो ये हमारी ट्वेंटी की डिस्टेंस की एक लाइन क्रिएट हो जाएगी। और यहाँ पर एस्केप की कर लेते हैं और मिडल माउस बटन को दबा के यहाँ पर ड्राइंग शीट को थोड़ा सा मूव कर लेते हैं। तो अभी जैसे मैं यहाँ पर line command दोबारा लेता हूँ, एल एंटर करता हूँ, स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट ये दे देता हूँ। तो जैसे मैं यहाँ पर कर्सर को मूव करता हूँ ऊपर की तरफ, तो अभी आप यहाँ पर देख रहे होगे ये हमें कुछ वैल्यूज शो कर रहा है। ये हमारी होती है डिस्टेंस वैल्यू कि इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की लाइन की डिस्टेंस क्या है वो यहाँ पर शो करेगा। और उसके अलावा यहाँ पर ये शो करेगा इस लाइन का जो एंगल है एक्स एक्सिस के अलोंग वो कितना है, वो यहाँ पर हमें ये शो करेगा। तो ये एंगल हमारा चेंज होता रहता है। जैसे हम कर्सर को मूव करते हैं यहाँ से, तो आप देख रहे होगे यहाँ से जीरो डिग्री से ये एंगल चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज। ये जैसे यहाँ पर सेवेंटी हो जाएगा, फिर नाइन्टी हो जाएगा, फिर यहाँ तक ये वन एट्टी डिग्री शो करेगा। उसके बाद जैसे आप कर्सर को इस एक्सिस से नीचे की तरफ लेके जाओगे एक्स एक्सिस के, तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो एंगल चेंज हो रहा है अब ये क्लॉकवाइज चेंज हो रहा है। यहाँ से ज़ीरो से स्टार्ट करेगा और यहाँ पर ये क्लॉकवाइज चेंज करता चलेगा एंगल को वन एट्टी तक। तो इस तरह से यहाँ पर ये एंगल चेंज होता है। अभी अगर आपको ये लाइन एक स्पेसिफिक एंगल के ऊपर क्रिएट करनी है तो वो भी आप यहाँ पर इजीली क्रिएट कर सकते हो। जैसे इस लाइन की जो लेंथ है अगर आपको वो चाहिए थर्टी, तो आप डायरेक्ट यहाँ पर टाइप कीजिए थर्टी और अभी आपको यहाँ पर एंटर नहीं करना है, आपको टैब की का यूज़ करना है। और अब आप यहाँ पर एंगल की वैल्यू डाल सकते हो। जैसे यहाँ पर अगर आपको ये लाइन ड्रा करनी है फोर्टी फाइव डिग्री के एंगल के ऊपर, तो यहाँ पर फोर फाइव एंटर कीजिए और उसके बाद यहाँ पर एस्केप की कर लीजिए। तो ये फोर्टी फाइव डिग्री के अंदर एक लाइन ड्रा हो जाएगी। अभी अगर आपको मेज़र करना है कि ये लाइन हमारी फोर्टी फाइव डिग्री के अंदर क्रिएट हुई है या नहीं हुई है, तो आप यहाँ पर एल एंटर कीजिए, उसके बाद यहाँ पर क्लिक कीजिए और एक यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लीजिए। जैसे यहाँ पर मैं एंटर कर लेता हूँ। तो अब यहाँ पर अगर आपको मेज़र करना है इसका एंगल कितना है, तो उसके लिए हमारे पास एक कमांड होती है यहाँ पर मेज़र की। यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कीजिए मेज़र के ऊपर और यहाँ पर क्विक के ऊपर क्लिक कीजिए और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो ये हमें पैंतालीस डिग्री एंगल शो कर रहा है यहाँ पर इन दोनों लाइनों के बीच में। और यहाँ पर ये जो लेंथ हमने डाली थी थर्टी, वो यहाँ पर ये शो कर रहा है। ओके, तो इस तरह से हम कोई भी लाइन एक एंगल के अंदर ड्रा कर सकते हैं। उसके अलावा जैसे मैं यहाँ पर line command दोबारा लेता हूँ और यहाँ पर ये क्लिक करता हूँ, यहाँ पर ये क्लिक करता हूँ, यहाँ पर ये क्लिक, यहाँ पर ये क्लिक, तो ये कंटिन्यू हमारी लाइन से एक शेप क्रिएट करता चलेगा। अभी जैसे मैं यहाँ पर ये एंटर कर लेता हूँ, तो अभी नेक्स्ट तरीका क्या है line command अप्लाई करने का, वो है या तो आप स्पेस बार दबाइए या तो एंटर दबाइए। इससे क्या होता है जो आपकी लास्ट कमांड आपने जो अप्लाई की है वो रिकॉल हो जाती है, दोबारा अप्लाई हो जाती है। जैसे मैं यहाँ पर स्पेस बार दबाता हूँ तो अभी आप देख सकते हो तो यहाँ पर ये line command हमारी अप्लाई हो चुकी है। तो अभी अगर आप यहाँ पर दोबारा एंटर करोगे, एक बार तो एंटर किया लास्ट कमांड को रिकॉल करने के लिए, और अगर यहाँ पर दोबारा अगर एंटर करोगे तो ये लाइन हमारी जो लास्ट में हमने जो लाइन ड्रा की थी उसका जो एंड पॉइंट रहेगा उस पॉइंट से ये लाइन ड्रा होनी स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ये जो हमारी लाइन थी ये हमारी लास्ट ड्रा की हुई लाइन है और इसका जो एंड पॉइंट है वो ये था। तो इसने दोबारा एंटर करने के बाद इस पॉइंट को इस लाइन का एज ए फर्स्ट पॉइंट ले लिया और यहाँ से ये लाइन हमारी कंटिन्यू ड्रा होनी स्टार्ट हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पर ये क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर ये क्लिक, यहाँ पर ये क्लिक। बाई चांस आपसे यहाँ पर गलती से एंटर दब जाए या स्पेस बार दब जाए तो आप यहाँ पर दोबारा अगर इस पॉइंट से ड्रा करना चाह रहे हो इस लाइन को तो स्पेस बार दबाइए, दोबारा स्पेस बार दबाइए, तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिक इस पॉइंट को पिक कर लेगा और यहाँ से फिर ये कंटिन्यू लाइन आप ड्रा करनी स्टार्ट कर सकते हो। अब यहाँ पर राइट क्लिक करते हैं, एंटर करते हैं। अभी नेक्स्ट अगर आपको यहाँ पर ये लाइन बिल्कुल स्ट्रेट ड्रा करनी है हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल डायरेक्शन के अंदर, तो वो आप कैसे कर सकते हो, उसके लिए आप यहाँ पर line command लीजिए, राइट क्लिक कीजिए, यहाँ पर रिपीट लाइन के ऊपर क्लिक कीजिए, स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट पूछेगा, ये दे देता हूँ। और उसके बाद अगर आप यहाँ पर ये लाइन ऐसे ड्रा करोगे तो चांसेस ये भी है कि आपकी ये लाइन बिल्कुल स्ट्रेट ड्रा ना हो। तो यहाँ पर दो ऑप्शन होते हैं दोस्तों, एक या तो एफ एट की दबाइए या आप डायरेक्ट यहाँ पर नीचे की तरफ आप देख रहे होगे जो हमारा टोगल मेन्यू बार है, इसके अंदर यहाँ पर एक ऑप्शन होता है ऑर्थो मोड ऑन करने के लिए एफ एट की का, यह हमारी ऑर्थो की कमांड रहती है, इसको ऑन कर लीजिए। इससे जो लाइन हमारी या तो हॉरिजॉन्टल ड्रा होगी या तो वर्टिकल ड्रा होगी। अगर डायरेक्ट अगर आप ये ऑर्थो मोड ऑन करना चाह रहे हो तो एफ एट की का यूज़ कीजिए, अगर आप ऑफ करना चाह रहे हो तो दोबारा एफ एट की दबाइए, तो उससे ये ऑर्थो मोड ऑफ हो जाएगा। कमांड के बीच में भी आप डायरेक्ट क्लिक कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर ऑर्थो मोड ऑन कर लेता हूँ। अभी जैसे आपको ये स्ट्रेट लाइन फिफ्टी की डिस्टेंस पे चाहिए, फिफ्टी एंटर कीजिए, तो ये लाइन हमारी फिफ्टी की डिस्टेंस पे हॉरिजॉन्टल ड्रा हो जाएगी। अभी अगर आपको वर्टिकल लाइन चाहिए और नीचे की तरफ अगर आपको लाइन ड्रा करनी है तो आप कर्सर को नीचे की तरफ रखिए और ऊपर की तरफ अगर लाइन ड्रा करनी है तो कर्सर को ऊपर की तरफ रखिए। तो जैसे मैं यहाँ पर ये लाइन ड्रा कर लेता हूँ ट्वेंटी की, ट्वेंटी एंटर करेंगे तो ये ट्वेंटी डिस्टेंस की ये लाइन क्रिएट होगी। अभी जैसे यहाँ पर मैं कर लेता हूँ फिफ्टी एंटर, और उसके बाद नीचे की तरफ अगर ये लाइन क्रिएट करनी है टेन की डिस्टेंस की, तो यहाँ पर नीचे की तरफ कर्सर को रखेंगे और यहाँ पर टेन एंटर कर लेंगे और यहाँ पर राइट क्लिक करते हैं, एंटर करते हैं, तो ये लाइन हमारी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल क्रिएट हो गई है। अब जैसे मैं यहाँ पर line command दोबारा लेता हूँ, एल एंटर करते हैं, स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट ये कर देता हूँ और यहाँ पर ये लाइन मैं ले लेता हूँ जैसे यहाँ तक। और उसके बाद यहाँ पर ये जो लाइन है अगर हमें ये पैंतालीस डिग्री के एंगल के ऊपर थर्टी डिस्टेंस की चाहिए तो यहाँ पर थर्टी टाइप करेंगे, टैब की करेंगे और यहाँ पर आपको पैंतालीस टाइप करना है डायरेक्ट। फिर दोबारा आप यहाँ पर टैब की यूज़ कर सकते हो और फिर यहाँ पर ये वैल्यू वापस जंप कर जाएगी डिस्टेंस के ऊपर। तो टैब की से क्या होता है, ये जो हमारी अलग अलग वैल्यू दे रखी है डिग्री में और डिस्टेंस में, ये हमारी वैल्यू जंप करेगी। तो इनको अगर चेंज करना तो आप टैब की का यूज़ कीजिए। तो जैसे अगर मुझे यहाँ पर ये डिस्टेंस चेंज करनी है तो मैं यहाँ पर फोर्टी दोबारा टाइप कर लेता हूँ, फिर टैब की दबाऊंगा। तो उसके बाद जब आप यहाँ पर फाइनल एंटर कर लो आपकी डिस्टेंस और डिग्री, तो आप यहाँ पर एंटर कर लीजिए। तो ये लाइन हमारी फोर्टी डिस्टेंस की फोर्टी फाइव एंगल के ऊपर क्रिएट हो जाएगी और ये कमांड हमारी कंटिन्यू यहाँ पर रहेगी। तो मैं जैसे यहाँ पर ये क्लिक कर लेता हूँ। अभी हमें अगर ये लाइन क्लोज करनी है इस पॉइंट से, तो उसके लिए आप यहाँ पर राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पर क्लोज के ऊपर क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ पर ये लाइन ऑटोमेटिक यहाँ पर ज्वाइंट हो जाएगी। ओके ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से हम यहाँ पर ये line command यूज़ करते हैं। I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। और साथ में दोस्तों अब आप AutoCAD सीखने के साथ साथ हमारे चैनल के थ्रू ऑथराइज्ड AutoCAD सर्टिफिकेट भी ले सकते हो, जो कि हर जगह वैलिड रहेगा, वो चाहे प्राइवेट सेक्टर हो या गवर्नमेंट सेक्टर हो, कहीं पर भी आप उस सर्टिफिकेट को अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको ये सर्टिफिकेट चाहिए तो आप मुझे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट करने के लिए मेरी ईमेल आईडी के ऊपर मेल भी कर सकते हो या आप मुझे व्हाट्सअप नंबर के ऊपर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ओके फ्रेंड्स, I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। एंड दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाइए, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए और उन्हें अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much. Don't worry, be happy, keep smiling forever.